हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से HDFC bank की। HDFC bank जिसका हमने वीकली चार्ट यहां पे लगा रखा है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आरएसआई जो है 42.31 की है, यानी अभी इसके अंदर स्ट्रेंथ उतनी नहीं है कि स्टॉक ऊपर जाता हुआ नजर आ सके। आप देख सकते हैं काफ़ी डाउन ये होता हुआ नजर आ रहा है, तो यहाँ पर स्ट्रेंथ उतनी नहीं है। तो यहाँ पर देखेंगे स्टॉक का ओवरऑल अप ट्रेंड में ही है, अभी भी स्टॉक जो है एक अप ट्रेंड के अंदर है। यहाँ पर जो है रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और नीचे के लेवल पे जो पहले इसने यहाँ पे बना रखे थे वहाँ से जरूर स्टॉक जो है नीचे की तरफ आया है, बट स्टिल एक अप ट्रेंड के अंदर ही स्टॉक दिखाई दे रहा है। टाइम करेक्शन टाइप की कोई चीज़ इसके अंदर चल रही है, बट ऊपर के लेवल ये अगेन दिखा सकता है। बात करते हैं डेली चार्ट के ऊपर। डेली चार्ट के ऊपर आरएसआई जो है 42.92 की है, यहाँ पर भी स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम दिखाई देती है शॉर्ट टर्म के लिए। अगर बात करें इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट पैटर्न आपको यहाँ पर इसका दिखाई देगा। ये लाइन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस लाइन को मार्क कर सकते हैं और इस लाइन को भी। तो ये दो लाइन्स जो है जब हम इसे आगे एक्सटेंड कर रहे हैं, आप देखेंगे स्टॉक जो है इन दोनों ही लाइन से अब नीचे काम करता हुआ नजर आ रहा है। इस वाली लाइन की काफ़ी इंपॉर्टेंस है इस टाइम पर, क्योंकि यहाँ पर ये जो स्टॉक है दो बार जो है बेस बना चुका है अपना और यहीं से स्टॉक जो है ऊपर की तरफ जाता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले अगर स्टॉक नीचे की तरफ आता है तो 1290 और 1320, 1320 और 1290 ये दो लेवल आपको नोट करके रखने हैं। अभी 1384 के आसपास स्टॉक जो है चलता हुआ नजर आ रहा है, बट 1320 और 1290 ये जो जोन है इसको आपको मार्क करके रखना है। अगर स्टॉक इस रेंज में मिलता है तो बिल्कुल आप अकोमुलेट कीजिए, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बेस इसका यहाँ पर बना हुआ है और यहीं से स्टॉक जो है बाउंस बैक भी कर रहा है, बट ऊपर के लेवल के ऊपर यहाँ पर रजिस्टेंस भी है। तो सबसे पहले जो आपको मार्क करने हैं लेवल्स नीचे के 1320 1290 को करना है। अगर मिलता है अपॉर्चुनिटी है, ग्रेब कीजिए और अकोमुलेट कीजिए, होल्ड करके रखिए इसे। ऊपर के लेवल ये जो दिखा सकता है 1410 रुपये के लेवल को जब क्रॉस करेगा उसके बाद एक मोमेंटम बनता हुआ नजर आ सकता है। 1384 अभी चल रहा है, 1410 रुपये के लेवल को अगर ये ब्रेक करता है तो जो स्टॉक है थोड़ा सा और ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है, जो कि लेवल बनते हैं इस टाइप के। तो ये ऊपर के लेवल देखेंगे तो चौदह सौ नब्बे पचानवे तक स्टॉक जो है जाता हुआ नजर आ सकता है। आप देख सकते हैं दूसरी ट्रेंड लाइन हमने यहाँ लगा रखी है, पहली ट्रेंड लाइन हमने टारगेट यहाँ लगा रखा है। अगर 1410 तक ये स्टॉक जो है जाता हुआ नजर आ सकता है, बट अगर इसको ब्रेक नहीं करता है तो स्टॉक जो है अगेन नीचे आता हुआ नजर आएगा। अगर स्टॉक इसको ब्रेक कर देता है तो चौदह सौ नब्बे पचानवे तक पहुंचता हुआ नजर आ सकता है। अगर इस लाइन को भी ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है अगेन एक अप ट्रेंड में चलता हुआ नजर आएगा, जो कि इसको 1580 1590 तक भी ले जा सकता है। तो ये रेजिस्टेंस लेवल्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं ऊपर के। सबसे पहला level, second level, third level और उसके बाद क्रॉस करता है तो फिर आपका अप ट्रेंड स्टार्ट होता हुआ नजर आएगा। नीचे के लेवल पे आपको 1320 और 1290 दो लेवल्स के ऊपर बिल्कुल नजर रखनी है। अगर इन लेवल्स के ऊपर कोई भी मार्केट करेक्शन में आपको स्टॉक मिलता है बिल्कुल लेके चलिए और पेशेंस रखिए, टाइम दीजिए, अच्छे मल्टीपल रिटर्न्स बना के देगा। इस, इस टाइम चार्ट स्ट्रक्चर जरूर वीक है, बट आने वाले टाइम में इसका चार्ट स्ट्रक्चर स्ट्रॉन्ग हो सकता है। काफ़ी अच्छा बेस बन रहा है, कंसोलिडेट हो रहा है। Thank you, धन्यवाद।